हेलो गाइस, मैं suraj raj अपनी यूट्यूब चैनल paper hacker में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की जो वीडियो रहने वाली है वो BA 1st year वालों के लिए क्या रहने वाली है, इकोनॉमिक्स का फर्स्ट पेपर है जो 2021 में आने वाले क्वेश्चन की बात करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों जिसने भी हमारा YouTube channel paper hacker subscribe नहीं किया है वो कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। देखिए आप पहली बार चैनल पे आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाना है, क्योंकि जो भी हम वीडियो डालें वो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मैंने आपको देखिए 2019 में भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए थे बीए वालों के लिए और 2020 में भी दिए थे, वो सारे के सारे क्वेश्चन आए थे। आप अपना चेक कर सकते हैं। 2020 की जो हमने प्लेलिस्ट बना रखी है, डिस्क्रिप्शन हमारे प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ आपको क्या चेक कर लेना है कि जो हमारे एग्जाम में आया नहीं, आपको पूरा विश्वास हो जाएगा, कन्फर्म हो जाएगा कि हाँ जो हम बताते हैं वो सारे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और देखिए आपको क्या करना है, आपका भाई बहन कोई भी high school, inter, BA, BSc, BCom कुछ भी कर रहा है तो तत्काल हमारे यूट्यूब चैनल paper hacker को सब्सक्राइब करने के लिए बोल दीजिए, ताकि वो क्या है जो भी हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डालें उनके लिए भी वो भी अपना वही क्वेश्चनों को कवर करके जाए, वही याद करके जाए, मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रेनिंग है, ठीक है। और B.Sc की सारी लाइव क्लास चल रही है, आप उसे अटेंड करिए, B.Sc में कोई है तो वो। और बाकी कोई भी देखिए, जैसे कि किसी को एडमिशन लेना होता है, किसी को एडमिशन लेना है कि डी फार्मा, बी फार्मा या फिर बीएड करना है, आईआईटी करना है, जो भी करना है, डिप्लोमा कोई भी करना है, तो हमें एक बार बता दीजिए कि सर हमारा ये चीज़ करने की कोशिश करेंगे, हम लोग कर रहे हैं, तो क्या फ़ीस लगेगी इसकी, और हम आपको क्या है उसके बारे में पूरा बायोडाटा बता देंगे क्या क्या होता है। और हम अपने कॉलेज, जो हमारा जान पहचान का कॉलेज है, अच्छा कॉलेज है, वहाँ आपको करा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आप जाओ तो जाओ कॉलेज में, वरना मत जाओ, सब कुछ चलेगा, ठीक है। और पूरी हेल्प मिलेगी आपको फ्यूचर में, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा देना, कोई प्रॉब्लम नहीं कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है, ठीक है ना। तो कोई भी एडमिशन लेना चाहता है, डी फार्मा करना चाहता है, बी फार्मा करना है, सबसे कम पैसों में होगा फीस का। और जो बी एड करना चाहता है, जो भी स्टूडेंट B T C B Ed करना चाहता है, तो वो क्या है, मैं उनको करा दूँगा, लेकिन अच्छे कम फीसों में लगेगी। और अपना जो कॉलेज होगा खुद का हम लोगों का है, उनमें हम आपको करा देंगे, ठीक है, जो हमारे खुद जान पहचान के हैं। आप कहीं से भी हो, यूपी से कहीं से भी हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यूपी से कहीं से भी हो, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कहीं कोई सी यूनिवर्सिटी में आपका जहाँ चाहो वहाँ आपको करा देंगे, क्योंकि हमारा जो यूनिवर्सिटी में काफ़ी ये तो जान पहचान है अच्छे कॉलेजों में, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, हो जाएगा। इसको देखिए, इस पेपर में देखते हैं 2021 में कौन कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिए। तो देखिए यहाँ देखते हैं, यहाँ अर्थशास्त्र के क्षेत्रों में व्याख्या मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अर्थशास्त्र है तो इकोनॉमिक्स की बात की जा रही है, तो इकोनॉमिक्स जानते हैं, अर्थशास्त्र होता है। अर्थशास्त्र की, अर्थशास्त्र के बारे में क्या बताना है आपको, उनकी व्याख्या करनी है। और क्या बताना है कि जो आदर्शवादी दृष्टिकोणों की विवेचना करनी है, आदर्शवादी जो दृष्टिकोण होते हैं उनकी क्या करनी है, विवेचना करनी है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपको याद करना है कि अर्थशास्त्र में साम्य के विचार का अर्थ क्या था, जो साम्य थे उनके विचार का अर्थ क्या था अर्थशास्त्र में, वो बताना है। उनके अर्थशास्त्र के महत्व क्या थे, उपभोक्ता, उपभोक्ता के बचत, जो बचत है की अवधारणा क्या थी, उपभोक्ता की जो बचत है, कोई भी, कोई भी उपभोक्ता है वो अपनी बचत करता है तो उसकी अवधारणा क्या है।
वो आपको बताना है। साथ ही साथ आपको आर्थिक नियम बताना है, ठीक है। तो आर्थिक के नियम क्या होते हैं, आर्थिक नियम ये आपको बताना है। आर्थिक नियम अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। और साथ ही साथ आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाना है। आपके पास गैस पेपर है, नोट्स है, जो भी आप जिससे तैयारी कर रहे हैं आप उन पर टिक लगा लीजिए क्वेश्चन को। इनके अलावा आपको कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यही आपके 2021 के एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद में स्वभाव की विवेचना करनी है, उनकी प्रमुख विशेषताएं। अब देखिए अर्थवाद के नियम, उनके स्वभाव की विवेचना करो, अर्थवाद का स्वभाव किस प्रकार से था, उनकी क्या-क्या विशेषता रही है, ये याद करो। उसके बाद में करना है अधिमान, अधिमान चक्र क्या होता है वो देखना है। तो अधिमान जो अधिमान चक्र है उसके बारे में देख लेना है। और मांग के नियम क्या है, भाई मांग के नियम, सीमाएँ, अपवाद क्या है, ठीक है। और क्या है उपयोगिता की परिभाषा आपको देखना है, उपयोगिता की परिभाषा क्या होती है और सीमांत उपयोगिता कौन होते हैं। देखिए उपयोगिता की परिभाषा, साथ ही साथ सीमांत उपयोगिता की परिभाषा, इन दोनों में अंतर भी पूछ सकता है कि उपयोगिता कौन होते हैं और उनकी सीमांत उपयोगिता कौन होते हैं, वो देखना है। चुनाव अधिमान क्या होता है वो देखना है। और प्रकट अधिमान सिद्धांत की आलोचनात्मक व्याख्या करनी है आपको। समझ में आ रहा है, जो प्रकट अधिमान सिद्धांत है उसकी आलोचनात्मक व्याख्या करनी है आपको। समझ में आ रहा है। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन को आपको याद करना है वो उत्पत्ति का हॉस नियम की क्रियाशीलता क्या थी, तो हॉस के नियम को अच्छे तरीके से देख लीजिए। साथ ही साथ उत्पादन फलन विशेषता क्या है वो देखना है। ये करने के बाद में आपको क्या करना है, देखिए नीचे जाना है और नीचे यहाँ देखिए सम उत्पादक, सम उत्पाद, सम उत्पाद है उनके वक्रों की परिभाषा आपको बताना है, सम उत्पाद वक्रों की परिभाषा। पैमाने की, पैमाने के प्रतिफल क्या होते हैं वो देखना है। उनकी देखिए कीमत विभेद, कीमत विभेद के बारे में भी देखना है, कीमत विभेदन क्या है उसका देखना है। और एक देखिए उसके बाद में आपको नेक्स्ट जो क्वेश्चन याद करना है, ये सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। एकाधिकृत जो है वो उसको प्रतियोगिता क्या होती है, प्रतियोगिता वही मैं आपने पीछे देखा है प्रतियोगिता की परिभाषा, वही आपको क्या है एकाधिक एकाधिक जो प्रतियोगिता है उसके बारे में देखना है। प्रतियोगिता एवं एकाधिकार का मिश्रण क्या है, प्रतियोगिता और एकाधिकार का मिश्रण क्या है, तो वो उसके बारे में देखना है। मिश्रण के बारे में देखना है ये क्या होती है, प्रतियोगिता और एक एकाधिकार का मिश्रण है, उसको आपको देख लेना है। पूर्ण प्रतियोगिता क्या होती है, पूर्ण प्रतियोगिता ये देखना है आपको, ठीक है। पूर्ण प्रतियोगिता के अंतर्गत जो अल्पकाल में कीमत किस प्रकार निर्धारित की जाती है, जब हमें पूर्ण जो प्रतियोगिता होती है, जब उसमें अब जो अंत, इसके अंतर्गत क्या होता है, अल्पकाल में कीमत की जो निर्धारित की जाती है, निर्धारित की जाती है कोई कीमत, वो क्यों की, कैसे की जाती है, वो किस प्रकार से की जाती है, वो आपको देखना है। साथ ही साथ आपको देखना है कि वितरण के सीमांत उप उत्पादकता का सिद्धांत क्या था, ये देखना है। उसके बाद मन, जो आपकी मन, देखिए मजदूरी होती है, मजदूरी जो निर्धारण है, मजदूरी निर्धारण मतलब हम जब लोग मजदूरी करते हैं, ये लोग देखते हैं ना, तो मजदूरी निर्धारण में, मजदूरी निर्धारण के अधि आधुनिक जो सिद्धांत की व्याख्या करनी है, तो म, जो मजदूरी निर्धारण है उसके जो आधुनिक सिद्धांत दिया गया था तो उसको क्या किस प्रकार से दिया गया था वो आपको यहाँ देखना है।
कीन्स द्वारा प्रतिपादन, अब देखिए कीन्स एक वैज्ञानिक थे, तो कीन्स द्वारा जो प्रतिपादित ब्याज के जो तरलता, सॉरी तरलता जो पसंदगी सिद्धांत था, एक पसंदगी सिद्धांत भी था इनमें यार, पता नहीं कैसे कैसे दे रखे हैं क्या क्या। देखिए पसंदगी सिद्धांत था एक, देखिए एक कील्स वैज्ञानिक थे, उन्होंने कील्स के द्वारा एक, एक प्रतिपादित ब्याज का जो तरलता का पसंदगी सिद्धांत दिया गया था उसकी आपको आलोचनात्मक व्याख्या करनी है। उसके बाद में आपको देखना है मिश्रित अर्थव्यवस्था। अब देखिए मिश्रित अर्थव्यवस्था के बारे में देखना है, उसके अर्थ गुण दोष के बारे में देखना है कि भाई मिश्रित जो अर्थव्यवस्था है उसके गुण क्या रहे हैं, प्रॉपर्टीज क्या हैं, उनके दोष क्या रहे हैं, वो देखना है। और देखिए मूलभूत तत्व क्या होते हैं, मूलभूत तत्वों को देख लीजिए। मूलभूत तत्वों को आप देखने के बाद में प्रो रॉबिन्स जो का अर्थशास्त्र क्या था उसके बारे में देख लेना है, ठीक है ना। और साथ ही साथ आगमन विधि क्या है, सामान्य सम का अर्थ क्या है, आर्थिक समीकरण क्या है, वो आपको देखना है। ये छोटी छोटी परिभाषाएं आपको देखने को मिलेंगी। उसके बाद में आपको देखना है जो गिफिन वृद्धाश्रम था उन लोच की धारणा की व्याख्या करनी है, और अधिकार क्या है ये आपको देखना है। पूर्ण प्रतियोगिता की विशेषता बतानी है, पूर्ण प्रतियोगिता की विशेषता है वो बता देनी है। और उसके बाद बताना है कि समाजवाद पर विशेषता बता देनी है, मजदूरी मजदूरी का लौह नियम क्या था वो आपको बता देना है। और उसके बाद में आपको राष्ट्रीय आय की परिभाषा और पूंजीवाद की को समझाइए ये आपको बता देना है। लाभ का सुमिपिट जो सुमिपिट सिद्धांत था उसके बारे में देख लेना। बस ये क्वेश्चन थे जो मोस्ट इंपोर्टेंट थे। और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम BSc 1st year की वीडियो लेके आएंगे, सोशोलॉजी की जो फर्स्ट पेपर होगा बहुत ही जल्दी, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा और इन क्वेश्चनों को याद करके जाएगा 2021 के एग्जाम के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।